नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि आपको पता है deled 2nd semester के लिए हमने आपकी जो बुक थी Shiksha ke naveen prayas, इसको स्टार्ट करा था। और जैसे कि आपको पता है इसका जो पेपर है वो 50 नंबर का आता है, जिसमें से ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन आते हैं वो 15 क्वेश्चन आते हैं। उनके लिए मैंने आपको सीरीज स्टार्ट करी थी और बुक की सभी क्वेश्चनों को मैं यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करा रहा हूँ। तो आप इससे पहले के जो चारों चैप्टर हो चुके हैं उनको आपने नहीं देखा तो देख लीजिए जा करके, और इस वीडियो में अंत तक बने रहिए ताकि आपके जो ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन हैं उन्हें आप अच्छे से समझ सकें। यहाँ पर देखेंगे तो इस चैप्टर का नाम है वुड का घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन। तो सबसे पहले जो घोषणा पत्र, ये वुड का घोषणा पत्र आया अठारह सौ चौवन में। ये जो घोषणा पत्र था इसमें क्या-क्या था, क्या कैसे इसने शिक्षा को मतलब, अ, बताया था हम कैसे शिक्षा देंगे, क्या-क्या हमें सुधार करने हैं, जो कि आपका लॉर्ड मैकाले ने, अ, दिए हुए थे नियम छनाई के सिद्धांत को, उसमें क्या इसने परिवर्तन करा, कैसे इस तरीके ने अपने नए नियमों को प्रस्तुत करा। तो ये जो था घोषणा पत्र, ये एक, अ, इसका कह लें अठारह सौ चौवन में इसने घोषणा पत्र दिया होता है। सीधा क्वेश्चन पूछ सकता है कि वुड का घोषणा पत्र कौन सी सन में आया था, तो अठारह सौ चौवन में इसने प्रस्तुत करा था। इससे पहले जो लॉर्ड मैकाले था उसने अपना घोषणा पत्र दिया था, उसने कहा था कि उसने कहा था कि हम छनाई के सिद्धांत को, अ, उसने प्रतिपादित करा था, उसने दिया था अठारह सौ पैंतीस का, ठीक है। तो ये जो, अ, इनके जो शिक्षा नीति आ रही थी, यानी जो शिक्षा के लिए ये इनके जो घोषणा पत्र ये जारी कर रहे थे, तो उसमें क्या-क्या डिफरेंस आ रहा था। तो इस तरीके से आप इनकी ये डेट तो लर्न ही कर लीजिए कि अठारह सौ पैंतीस में किसने दिया, अठारह सौ चौवन में कौन सा घोषणा पत्र आया, इसके बाद कौन सा घोषणा पत्र आया, इस तरीके से। ये बहुविकल्पी क्वेश्चन के अंतर्गत पहला क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ है कि कंपनी के आज्ञा पत्र में परिवर्तन किस सन में किया गया था। जो कंपनी का आज्ञा पत्र था उसमें परिवर्तन किस वर्ष करा गया था, यानी किस वर्ष नया जो मतलब, यानी कहने का मतलब है ये जो अठारह सौ चौवन का वुड का घोषणा पत्र आया, तो इस, इस ये मतलब जब स्टार्ट हुआ था, बन, बन का बनना स्टार्ट हुआ, यानी कब से ये परिवर्तन करना इन्होंने चालू करा, तो अठारह सौ तिरपन से। कब से? अठारह सौ तिरपन से इन्होंने चालू करा, अठारह सौ चौवन में उसने दे दिया वुड का घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन में प्रस्तुत हुआ था, तो अठारह सौ तिरपन में ये स्टार्ट हुआ, ठीक है। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, वुड का घोषणा पत्र किस वर्ष में भेजा गया। तो वुड का जो अब घोषणा पत्र है वो किस वर्ष आया, तो आया अठारह सौ चौवन में। स्टार्ट कब हुआ? अठारह सौ तिरपन में। इन बनना इन्होंने जो, अ, परिवर्तन करना चालू करा वो अठारह सौ तिरपन में चालू करा था, आज्ञा पत्र में, कंपनी के आज्ञा पत्र में अठारह सौ तिरपन में स्टार्ट करा था और अठारह सौ चौवन में ये आया वुड का घोषणा पत्र। नेक्स्ट देखेंगे, लिखा हुआ है वुड के घोषणा पत्र की प्रमुख सिफारिशें क्या क्या थीं, उसने क्या क्या बताया था कि क्या क्या होना चाहिए वुड के घोषणा पत्र में, तो ये आपको बताना है कि क्या क्या उसमें होना चाहिए।
देखिए, नए विश्वविद्यालयों की स्थापना करने के लिए कहा उसने, अपव्यय और अवरोध रोकने के लिए कहा, शिक्षा विषयों को समाप्त करने के लिए उसने कहा, अधिक धनराशि उपलब्ध कराने के लिए कहा। तो उसने ये कहा था कि बुड़ के घोषणा पत्र में कि नए विश्वविद्यालयों की स्थापना की जाए, नए विश्वविद्यालय क्या करा जाए, स्थापना करी जाए। बुड़ के घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन में जो आया, अठारह सौ तिरपन में स्टार्ट हुआ था उसका, तो वो उसमें इसने कहा, बुड़ के घोषणा पत्र में इसने कहा कि नए विश्वविद्यालयों की स्थापना करी जाए। ये इसने कहा था, बुड़ के घोषणा पत्र में कहा गया था। इस घोषणा पत्र के अनुसार अनुसार अब राज्य का सर्वोच्च शिक्षा अधिकारी क्या कहलाता है? इसका जो आया, इसने ये कहा कि इसका जो आ, कहने का मतलब अब जो इसके घोषणा पत्र के अनुसार जो राज्य का सबसे यानी उच्च अधिकारी है, सर्वोच्च अधिकारी है, वो क्या कहलाएगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें देखेंगे शिक्षा निदेशक कहलाएगा, विद्यालय विद्यालय निरीक्षक कहलाएगा, जन शिक्षा संचालक कहलाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो ये कहलाता जन शिक्षा संचालक। जन मतलब लोगों की शिक्षा को संचालक करने, संचालक वाला जो पर्सन है, यानी जो सब सर्वोच्च अधिकारी है, वो क्या कहलाएगा, जन शिक्षा संचालक बोर्ड के घोषणा पत्र के अनुसार इसे ये कहा गया था। क्वेश्चन नंबर पाँच, देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच में कहा हुआ है, कलकत्ता तथा मुंबई में विश्वविद्यालय की स्थापना का आदर्श किसे बनाया गया? तो कलकत्ता में विश्वविद्यालय बनाया गया, मुंबई में बनाया गया, तो इसका जो आदर्श था वो किसे माना गया था, ये आपको बताना है। तो ये किसके आधार पे था, किसके बेस्ड पे था, किसकी डिजाइन पर, मतलब किसको आदर्श मानते हुए इसको मतलब बनाया गया। जैसे हम किसी को आदर्श अपना मान लेते हैं, हम उसकी तरह बनना चाहते हैं, तो इसी तरीके से किसके आदर्श पर कलकत्ता और मुंबई के विश्वविद्यालयों को स्थापित किया गया था? तो पेरिस विश्वविद्यालय के, लंदन विश्वविद्यालय के, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के, या फिर आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो मतलब जो आदर्श माना गया था वो लंदन विश्वविद्यालय वो माना गया था। कलकत्ता और मुंबई के जो विश्वविद्यालय बनाए गए थे, लंदन और विश्वविद्यालय की तर्ज पर उनको आदर्श मानते हुए इसे इनको बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। भारतीय शिक्षा का महाअधिकार पत्र कहा जाता है, भारतीय शिक्षा का महाअधिकार पत्र किसे बोला जाता है? तो यहाँ पे बोर्ड का घोषणा पत्र बोला जाता है, सॉर्जेंट और कजेन योजना, इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कौन बोला जाता है? तो बुड का घोषणा पत्र, जो कि कब आया? अठारह सौ चौवन में। स्टार्ट परिवर्तन कब हुए? अठारह सौ तिरपन में, ठीक है। और जो इसका जो बताया गया कि जो अधिकारी होता है वो जन शिक्षा अधिकारी होता है, ये क्वेश्चन एक हुआ। और इसमें एक क्वेश्चन और आया, क्या आया क्वेश्चन? ये किसकी तर्ज पर बनाया गया? ये दोनों बनाए गए तो लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर बनाए गए थे, ठीक है। ये किसके? लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर बनाए गए थे।
इसके बाद इसमें ओनली सिक्स क्वेश्चंस दिए हुए हैं और इसमें जो शिक्षा अधिकारी बताई दिया, आपका गुड का घोषणा पत्र था नए विश्वविद्यालय को बनाने के लिए इसने अपना घोषणा पत्र दिया हुआ था। ये इसका आंसर आपको बता दिया गया, अठारह सौ तिरपन में ये चालू हुआ था, अठारह सौ चौवन में ये कम्प्लीटली हो गया था। तो इस तरीके से ये चैप्टर के जितने भी objective टाइप के क्वेश्चन थे मैंने आपको करा दिए। बोर्ड का घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन, इससे पहले लॉर्ड मैकाले का घोषणा पत्र आया, वो आया अठारह सौ पैंतीस या अठारह सौ चौवन। तो इस तरीके से इनकी डेट याद रखिए और ये वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा है अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा। Thank you.